Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा माता बगलामुखी के 10 खास चमत्कारी रहस्यों के बारे में। तो आइए जानते हैं। 10 महाविद्याओं में से आठवीं महाविद्या बगलामुखी के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। उनका स्वरूप क्या है, उनका मंत्र, साधना, आराधना, पूजा विधि और माँ बगलामुखी की भक्ति और शक्ति के बारे में आइए हम जानते हैं। सबसे पहले बगलामुखी का अर्थ। बगला शब्द संस्कृत भाषा के वगला का अपभ्रंश है, जिसका अर्थ होता है दुल्हन। कुब्जिका तंत्र के अनुसार बगला नाम तीन अक्षरों से निर्मित है, व, ग, ला। व अक्षर वारुणी, ग अक्षर सिद्धिदा तथा ला का मतलब होता है पृथ्वी को संबोधित करता है यह अक्षर। अतः माँ के अलौकिक सौंदर्य और स्तंभन शक्ति के कारण ही उन्हें यह नाम प्राप्त हुए हैं। अब आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि माँ बगलामुखी प्रकट कहाँ हुई थी। तो बगलामुखी देवी का प्रकट स्थल गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र को माना जाता है। कहते हैं कि हल्दी के रंग के जल से इनका प्रकट यह प्रकट हुई थी। हल्दी का रंग पीला होने से इन्हें पीताम्बरा देवी भी कहते हैं। एक अन्य मान, मान्यता के अनुसार देवी का जो उदय हुआ था वह भगवान विष्णु से संबंधित है। अगर हम बात करें तो विष्णु भगवान ने तपस्या करके देवी जी को प्रकट किया था, परंतु कुछ अन्य परिस्थितियों में देवी तामसी गुण से संबंध भी रखती हैं। अगर हम देवी के स्वरूपों की बात करें तो कहते हैं कि देवी बगलामुखी समुद्र के मध्य में स्थित मणिमय द्वीप में अमूल्य रत्नों से सुशोभित सिंहासन पर विराजमान है। देवी त्रिनेता हैं, मस्तक पर अर्धचंद्र धारण करती हैं, पीले शारीरिक वर्ण युक्त हैं। देवी ने पीला वस्त्र तथा पीले फूलों की माला धारण की हुई है। देवी के अन्य आभूषण भी पीले रंग के हैं तथा अमूल्य रत्नों से सुशोभित हैं। देवी विशेषकर चंपा फूल, हल्दी की गांठ इत्यादि पीले रंग से संबंधित तत्वों की माला धारण करती हैं। यह रथ में रथ पर आरूढ़ होकर शत्रुओं का विनाश करती हैं और साथ ही यह बहुत मनोहर तथा मंद मुस्कान वाली देवी हैं। साथ ही देवी के अगर हम शक्तिपीठों की बात करें तो भारत में मां बगलामुखी के तीन ही प्रमुख ऐतिहासिक मंदिर हैं, जैसे पहला datia यानी मध्य प्रदेश में, दूसरा कांगड़ा यानी हिमाचल प्रदेश में और तीसरा मध्य प्रदेश के जिला शाजापुर में नलखेड़ा नामक जगह पे स्थित है।
तीनों का अपना अपना अलग महत्व है। यहाँ देश भर से काफ़ी जो साधु संत तांत्रिक हैं और जो श्रद्धालु है वह आते हैं उनकी पूजा पाठ और दर्शन पाने के लिए। अगर हम देवी के बात करें तो देवी जो है वह युद्ध में विजय दिलाने वाली देवी मानी जाती हैं। युद्ध में विजय दिलाने और वाक शक्ति प्रदान करने वाली देवी माता बगलामुखी की साधना युद्ध में विजय होने के प्राप्ति हेतु शत्रुओं का विनाश करने के लिए करी जाती है। इनकी साधना से शत्रु भय से मुक्ति होती है और वाक सिद्धि के लिए यह करी जाती है। कहते हैं कि नलखेड़ा में कृष्ण और अर्जुन ने महाभारत के युद्ध के पूर्व माता बगलामुखी की ही पूजा अर्चना करी थी। अगर हम बात करें तो बगलामुखी के काफ़ी मंत्र हैं। बगलामुखी के जो भी मंत्र होते हैं वह हम लोगों को हमेशा पीले वस्त्र धारण करके और पीले आसन पर बैठ के पढ़ने चाहिए, लेकिन हर कोई माता बगलामुखी का मंत्र नहीं पढ़ सकता जब तक कि उस आदमी को दीक्षा नहीं मिली भी हो अपने गुरु से। तो माँ बगलामुखी की आप सामान्य पूजा कर सकते हैं, जैसे दुर्गा चालीसा या बगलामुखी चालीसा या माँ बगलामुखी की आप आरती पढ़ सकते हैं। लेकिन आप अगर जब तक सिद्ध पुरुष नहीं है या आपको दीक्षा नहीं दी गई है तब तक आप माँ बगलामुखी के मंत्रों का जप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसका आपके ऊपर उल्टा ही असर होगा। माँ इतनी शक्तिशाली होती हैं और इनके मंत्र इतने शक्तिशाली होते हैं कि यह मंत्रों का जप आम सामान्य आदमी नहीं कर सकता और विधि विधान के हिसाब से भी नहीं कर सकता, जो कि एक साधक कर सकता है। तो सबसे पहले हम लोग आपको यह भी बताना चाहते हैं कि सर्वप्रथम देवी की आराधना ब्रह्मा जी ने करी थी। तदनंतर उन्होंने बगला साधना का उपदेश जो है बाकी मुनियों को बताया था। कुमारों से प्रेरित होके देवशीष नारद ने भी देवी माता की साधना करी थी। देवी के दूसरे उपासक स्वयं जगत पालन करता भगवान विष्णु हुए तथा तीसरे भगवान परशुराम हुए। इनकी साधना सप्तऋषियों ने वैदिक काल के समय में भी करी थी। इस महाविद्या की उपासना या साधना रात्रि काल में करने से विशेष सिद्धियां प्राप्त होती हैं। इनके भैरव महाकाल हैं। माँ बगलामुखी स्तंभन शक्ति की अधिश एक तरीके से देवी मानी जाती हैं। माँ बगलामुखी का एक नाम पीताम्बरा भी इनके पीले रंग के लिए ही पड़ा है। साथ ही अगर हम बात करें तो उनको पीले वस्त्र, पीले फूल या पीले रंग की कोई भी चीज़ आप उनको अर्पित कर सकते हैं उनकी पूजा पाठ में। बगलामुखी की साधना में पवित्रता, नियम और साफ सुथरा आप लोगों को होना बहुत ज़रूरी है। इस साधना को किसी जानकार से पूछकर या जानकर ही करें तो अच्छा है।
कुछ लोग आकर्षण, मारण तथा स्तंभन कर्म आदि तामसिक प्रवृत्ति से संबंधित कर्म भी करते हैं, जिनमें काफ़ी सावधानियां वह नहीं बरतते हैं तो उनको हानि होती है और किसी का बुरा करने के लिए यह चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह बहुत बड़ी तांत्रिक देवी मानी जाती हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारे channel Gyan Mantra home remedy subscribe कीजिए। धन्यवाद।